नमस्ते दोस्तों, लो आ गई मैं एक और नई रेसिपी लेके। आज हम बनाएंगे vrat ke appe. ये अप्पे बाहर से कुरकुरे और अंदर से बहुत ही सॉफ्ट होते हैं। व्रत का खाना खा खा के हम बोर हो चुके हैं, तो ये अप्पे बनाने के लिए एकदम परफेक्ट चॉइस है। बहुत ही कम टाइम में, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में, बहुत ही कम तेल में और करीबन 5 मिनट में बनकर तैयार हो जाते हैं। तो देर किस बात की, चलिए बनाना शुरू करते हैं। अप्पे बनाने के लिए यहाँ पे मैंने सावे के चावल को 5 घंटे के लिए सोख करके पहले से ही रख दिया था। तो यहाँ पे ये अच्छी तरीके से सोख हो चुके हैं। अब हम हमारे सोख सावे के चावल को एक मिक्सिंग जार में डाल देते हैं और इस बात का हम ध्यान रखेंगे कि इस टाइम डालते वक्त हम बिल्कुल भी पानी का यूज़ नहीं करेंगे। अब हम इसको क्लोज़ कर लेते हैं और इसका एक पेस्ट टाइप तैयार कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये पेस्ट एकदम तैयार है। तो पेस्ट को हम हमारे बोल में ट्रांसफ़र कर लेते हैं। अब मैं इसमें कुछ बेसिक मसाले डाल देती हूँ। अगर आप ये मसाले ना खाते हो तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। तो आधी छोटी चम्मच यहाँ पे मैं भुना हुआ ज़ीरा पाउडर डाल रही हूँ। आधा छोटा चम्मच हम इसमें काली मिर्च पाउडर डाल रहे हैं और यहाँ पे मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ। और इसमें हम डालेंगे बारीक कटी हरी मिर्च। और यहाँ पे मैंने एक आलू को बॉईल कर लिया था और उसको ग्रेट कर लिया था, तो उसको भी इसमें डाल देते हैं। इन सभी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पे मैं 1/3 कप पानी डालूंगी, तो पानी को मैं उसी मिक्सिंग जार में डाल के फिर डाल रही हूँ इसमें। अगर आपको सूखा लगे तो आप पानी इसमें डाल सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा टेस्टी अप्पे का बैटर एकदम तैयार है। ज़्यादा मसाले इसमें नहीं डालेंगे हम। यहाँ पे मैंने APPE MAKER ले लिया है, इसमें मैंने 2 चम्मच तेल डाल लिए हैं और तेल को अच्छी तरीके से इसमें गर्म होने देते हैं। यहाँ पे हमारा तेल अच्छे से गर्म हो चुका है, तो अब मैं इसमें हमारा बैटर पोर कर देती हूँ। व्रत में बनाने के लिए ये एकदम परफेक्ट चॉइस है, बहुत ही कम इंग्रेडिएंट्स में बन जाता है, साथ ही साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होता है, कुरकुरा होता है और अंदर से एकदम सॉफ्ट होता है। इसको आप हरी चटनी के साथ सर्व करना बहुत ही टेस्टी लगेगा। तो अब मैं इसको 2 मिनट के लिए क्लोज़ कर लेती हूँ। 2 मिनट के बाद हमारे अप्पे एक साइड से अच्छे से हो चुके हैं, तो अब मैं इसको फ्लिप कर लेती हूँ और फ्लिप करके दूसरी साइड से भी हम इसको एकदम कुरकुरा कर लेंगे। तो सभी को अच्छे से फ्लिप कर लेते हैं।
और इसको मैं क्लोज़ कर लेती हूँ ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छी तरीके से crispy हो जाएं। दो मिनट के बाद ये दूसरी साइड से भी अच्छी तरीके से crispy हो चुके हैं। अब हम इसको एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए, ये अच्छे से कुरकुरे हो चुके हैं, तो इसको हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। दोस्तों, यहाँ पे हमारे vrat ke appe बनकर तैयार है। देखिए कितने अच्छे दिख रहे हैं। एक तोड़ के दिखाती हूँ। अप्पों को यहाँ पे मैंने मूंगफली की हरी चटनी के साथ सर्व किया है। बहुत ही टेस्टी लगते हैं। पर्सनली मेरे तो बहुत ही फेवरेट है। आप ये रेसिपी अपने घर में ज़रूर ट्राई करना, ये सभी को बहुत पसंद आएगी। रेसिपी अच्छी लगे तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। दिए गए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना ताकि आपको मिले मेरी वीडियो सबसे पहले। आपके प्यारे प्यारे कमेंट्स का मुझे इंतज़ार रहेगा। बाय, वापस मिलूंगी ऐसी ही नई रेसिपी के साथ।